लुद्याना के डाबा लहारा रोड पर एक नीजी कमपनी की बस दुबारा 14 साल के बच्चे को कुचलने का मामला सामने आया है बच्चे की मौत के बाद गुसाय परिजनों ने बस पर पत्थर बाजी कर तोड फोड की और धर्ना परदर्शन किया वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने भीड को काबू में करते हुए लोगों को शांत करवाया इस दोरान मिनितक प्रिंस के पिता ने बताया कि आई सुबे बच्चे को लेकर श्री आलमगीर साहब गुर्द्वारा में माथा टेकने जा रहे थे कि रोड क्रोस करते समय बस किच पेट में आने से पिंस की मौत हो गई उन्होंने कहा कि ड्राइवर मौके से फ्रार हो गया इस दोरान उन्होंने इंसाफ कि गुहार लगाई है मुंडे रूं एकदम खुचल दिता उन्हें नाल एक दो और स्कुट्री स्कुट्री मों भी मार्या ठक कर वजेवार ड्राइवर फरार हो गया तो पॉने नाव जिदी गल्लस भीरी साड़े आठ नौ पूलिस ता फिर बाद चे साड़े नौ तक आई है कि इंसाब करिये सर पूलि भुला ये कोई किसी चीज़ है एसीपी रमंदी भुला ने कहा कि 14 साल के प्रिंस नामक युवकी बस के नीचे आने से मौत हो गई है जिसके बाद गुसाय परिजिनों ने अंगामा किया और बस की तोड़ फोड़ की वही कहा कि बस ड्राइवर मौके से फरार हो गया उसके खिलाब मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और ड्राइवर की तलाश जारी है कहा कि जो भी दोशी होगा उसके खिलाब मुकदमा दर्ज कर आगे की जांच परताल की जाएगी आज सुबहा इंफर्मेशन आई सिगी जी भी एक बच्चा हैगा तेरा चौदा साला दा फ्रेंस कुमार उन्हों बस पिछो हिट करगी ते बच्चे दी मौक्के दे उत्ते डेथ होगी सी बच्चा अपने फादर ना गोर्दरों सा मता डेक के वापस आ रहा से अपने गरवा ते इंस्टिगेड करन तो बाद फेर जड़े मौके ते हजूम कठा होया सेगा उन्होंने बास दी पान तोड़ करन दी कोशिश कीती ते शीशे शूशे तोड़े भी बास दे ते होन उत्ते भी जुग बांदी कार वई हैगी उवी अपा हमाच्चा होई हैगी आगर कोई सामने अंदी है गिया ताप हम लाजमा तोनों को एक्स्टोनेशन आवां कि ते कार वीव करें बिरो रिपोर्ट लुधियाना